तो आ गए आप, स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके ही अपने YouTube Cheenal के अंदर। दोस्तों देखिएगा, आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं Indian Airforce X and Y Group GD। ठीक है दोस्तों, तो आपके लिए सबसे पहले तो मैं बता दूं कि इससे Video से पहले मैं एक Video अवेलेबल करा चुका हूं आपके लिए। देखिएगा, जिसमें मैंने आपको बताया था कि Introduction कैसे देना है, आपको GD कैसे देना है एक मिनट के अंदर, ठीक है ना। तो Introduction जैसा कि आपको पता है, जब आप फेज फर्स्ट का एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हो तो आपको सेकंड फेज टू का जो एडमिट कार्ड होता है वो अवेलेबल Indian Airforce की तरफ से करा दिया जाता है। आपको फेज़ टू के लिए जब भेजा जाता है तो वहाँ पर रनिंग होती है, उसके बाद एस आर टी टेस्ट होता है, उसके बाद आपका GD का नंबर आता है और आपको GD में जो आपका टाइप फर्स्ट होता है, ठीक है ना, वो आपको एक मिनट के अंदर कंप्लीट करना होता है। यानी टाइप फर्स्ट में आपका आता है Introduction और Introduction आपको एक मिनट में कंप्लीट करना होता है। यदि आपका Introduction एक तरीके से अच्छा है, एक तरीके से सेट है, तो आपके जो GD में क्वालिफाई करने के चांसेज हैं वो बढ़ जाते हैं। बिकॉज जो आपका Introduction होता है, यदि वो आपका ऑफिसर जो GD लेने वाला होता है उस पर एक अच्छा इफेक्ट डाल देता है। तो इसी Video में मैंने आपके लिए बताया हुआ है कि आपको Introduction के टाइम है जो कौन-कौन से सेंटेंस को सही बोलना है, कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है। कुछ गलतियां मुझे फाइंड आउट अभी हुई हैं तो उनको इस Video में डिस्कस करूंगा। बाकी कुछ गलतियां जो अक्सर स्टूडेंट्स करते रहते हैं जिसकी वजह से वो GD को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, तो कुछ जो गलतियां थी मुझे उस टाइम फाइंड आउट थी, तो मैंने इस Video में आपके लिए अवेलेबल करा दी थी। तो आपका इस Video को देखना बहुत ही बेनिफिशियल साबित हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आप इस Video को ज़रूर से देख लीजिएगा। ऊपर आई बटन पर, नीचे डिस्क्रिप्शन में Video को लास्ट में आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। तो आज की इस Video में हम बात करेंगे कि Introduction के टाइम आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी है जो कि अक्सर स्टूडेंट्स करते हैं। तो दोस्तों इस Video को पूरा देखिएगा और साथ ही साथ आपके लिए बता दूं कि इस Video में मैं आपके लिए एक ऐसा बिगेस्ट क्वेश्चन बताने वाला हूं जो अक्सर Indian Airforce पूछता है, और जो बिगेस्ट क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ ना, वो जो आपका ऑफिसर होता है उस पर एक अच्छा इफेक्ट डाल देता है, सबसे अच्छा इफेक्ट डालता है आपका वही क्वेश्चन। तो वो क्वेश्चन आपका इस Video में प्रोवाइड करा दूंगा, तो मेक श्योर Video को पूरा देखिएगा। और आपको Introduction से पहले भी कौन सी गलती नहीं करनी है वो भी आज की इस Video में बताने वाला हूँ। यानी दोस्तों टोटली जो भी गलती है ना जिसकी वजह से आपको निकाला जाता है GD के अंदर, मोस्टली चांसेस बन जाते हैं GD के अंदर से निकालने के, वो आज की इस Video में डिस्कस कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों Video को पूरा देखिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और घंटे को दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। और आप मेरे को नहीं जानते हो तो मैं हूँ Pankaj और आप देख रहे हो आपका ही अपना YouTube Cheenal. चलिए शुरू करते हैं। देखिएगा, सबसे पहले तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं GD. GD के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं, ठीक है ना। तो GD होता है अपना फुल फॉर्म होता है GD का Group Discussion. देखिएगा GD को थ्री टाइप में Indian Airforce है जो पूरा कराता है, कंप्लीट कराने में थ्री टाइप में डिवाइडेड किया हुआ है GD को। तो देखिएगा, पहला पार्ट होता है इसका Introduction, दूसरा होता है टॉपिक और तीसरा होता है Discussion. ठीक है दोस्तों, तो देखिएगा सबसे पहले जो मेन पार्ट होता है जो कि आपका ऑफिसर होता है उस पर अच्छा इफेक्ट डालता है वो Introduction ही होता है। जो मैंने इससे पहले जो वीडियो आई थी उसमें मैं आपको प्रोवाइड करा दिया था कि Introduction आपको किस तरीके से देना है। उसमें सिलेक्टेड मैंने सिक्स फाइव फाइव सिक्स पॉइंटेड बताए हैं जो आसानी से आप एक मिनट के अंदर बता सकते हो। ठीक है ना, तो देखिएगा Introduction, इसके बाद टॉपिक दे दिया जाता है आपको, टॉपिक को आपको पढ़ना होता है, दस मिनट का टाइम दिया जाता है टॉपिक को रीड करने के लिए और सिंपली आपको टॉपिक रीड करने के बाद जो आपका डिस्कशन है वो स्टार्ट करा दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपको सबसे पहले तो Introduction का ही ध्यान रखना है कि Introduction किस तरीके से देना है, कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है वो आज की इस Video में बताऊंगा। कुछ गलतियाँ उस Video में बता चुका हूँ जो आपको मैंने अभी बताई थी इससे पहले, जस्ट पहले। ठीक है ना, तो दोनों वीडियोज़ को देख लीजिएगा, आपके लिए साबित हो सकती हैं बहुत ही अच्छी तरीके से। देखिएगा सबसे पहले तो बात करते हैं हम कि आपको कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है Introduction देने से पहले। तो देखिएगा सबसे पहले जब आपके लिए एक पेज दे दिया जाएगा और आपको टॉपिक रीड करने के लिए दे दिया जाएगा तो आप टॉपिक को 10 मिनट के अंदर पढ़ लिए जाओगे और आप पढ़ जाओगे ना जब उसको टॉपिक को, तो आपको एंट्री दे दी जाएगी। लेकिन जब एंट्री दे दी जाएगी तो सबसे पहले तो बात आती है कि जब आप चेयर पर जाकर बैठते हो, रूम के अंदर एंट्री कर जाते हो, ठीक है ना, रूम के अंदर एंट्री करने पर जब आप चेयर के ऊपर बैठते हो तो आपका पोजीशन कैसा है, आप देखने में कैसे लग रहे हो, ठीक है ना, वो बात आपको ध्यान रखना है। देखिएगा एक तरीके से मैं आपके लिए बता देता हूँ, एक मिनट रुकिए आप। देखिएगा जैसे अपनी ये चेयर हो जाती है, ठीक है ना, ये अपनी चेयर है और कैंडिडेट्स इस पर आकर बैठ गया है, ठीक है। तो कुछ कैंडिडेट्स जैसे कैंडिडेट्स आकर यहाँ पर बैठ गया है, एक मिनट, ये देखिए कैंडिडेट्स आकर बैठ गया तो कुछ कैंडिडेट्स तो ऐसे गर्दन को नीचे कर लेते हैं, तो कुछ कैंडिडेट्स ज़्यादा छाती को आंगल निकाल देते हैं, ठीक है ना। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको सिंपल पोजीशन में एक तरीके से सीधा होना है, सीधा इस तरीके से होके रहना है। एक बात तो ध्यान रखिएगा, अपनी आइज़ को ऑफिसर्स की आइज़ से कनेक्ट हमेशा करके रखिएगा, कम से कभी भी उनसे नज़र चुराने की कोशिश ना कीजिएगा। और आपको एक चेहरे पर एक अलग सी चमक दिखनी चाहिए, एक अच्छा सा कॉन्फिडेंस दिखना चाहिए, जिससे कि ऑफिसर को लगे कि आप रियल में कुछ ना कुछ आपके अंदर है। ठीक है दोस्तों, तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है Introduction देने से पहले, क्योंकि ये भी एक जो ऑफिसर होता है ना उस पर एक अच्छा इफेक्ट डालते हैं, क्योंकि वो भी ऐसी सिचुएशन से होकर पास हुआ है तो उसे पता है और उसके साथ भी ये घटित हो चुका है। देखिएगा इसके बाद स्टार्ट Introduction आपको कर देना है। स्टार्ट Introduction करने के बाद आपको क्या करना है, जो अक्सर स्टूडेंट्स गलतियाँ करते हैं सिंपली यहाँ पर तो आप अपना है जो देखिएगा नाम फिल कर दीजिएगा, फादर नेम फिल कर दीजिएगा और यहाँ पर आपके फादर क्या हैं वो फिल कर दीजिएगा। तो आपको यदि नहीं पता है कि किस तरीके से आपको इसको बोलना है तो सिंपली देखिए इसको आप इस तरीके से नहीं बोल सकते हो, बोलना किस तरीके से वो इस पहले जिससे पहले जो Video आई थी उसमें मैं प्रोवाइड करा चुका हूँ, तो आप इस Video को ज़रूर से देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो उसमें मैं पूरी तरीके से बता चुका हूँ कि आपको किस तरीके से बोलना है। ठीक है, my father is name is जो भी है ही इज़ ए, ठीक है, तो इस तरीके से आपको एक अलग तरीके से आप उस वीडियो को देख सकते हो, आपको स्वयं ही पता चल जाएगा। इसके बाद देखिएगा जो माई मदर नेम इज़, जो भी आपका मदर का नाम है, एंड सी इज़ ए, यहाँ पर मोस्टली स्टूडेंट गलती क्या करती है, सी इज़ ए वो बोल देते हैं हाउस वाइफ। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो हाउस वाइफ बोलता है वो आपके लिए नहीं है। हाउस वाइफ आप नहीं बोल सकते अपनी माता जी को, आप बोलोगे उन्हें she is a house maker, यानी वो एक घर का घर को चलाने वाली हैं, यानी घर का एक मेन पॉइंट है आपकी माता जी, ठीक है। तो वो एक ऐसा पॉइंट है जो आपके सामने जितने भी हैं ना कैंडिडेट हैं आपके साथ, उन पर भी अच्छा इफेक्ट डालता है और उनको भी लगता है यार इसके अंदर कुछ है और यह कुछ समझता है। और साथ ही साथ ऑफिसर को जो फीलिंग होती है ना जब इस तरीके से आप बोलते हो सबसे अलग हटकर कि जैसे कोई वो सभी बोलते हैं माई मदर नेम इज फलाना फलाना and she is a house wife and she is a doctor and she is a nurse, ठीक है ना। और वहीं आपकी मम्मी जी हैं जो she is a house wife जो भी बोल रहे हैं ना, वो एक अच्छा इफेक्ट नहीं डालता है। जबकि देखिएगा आप स्वयं से बोल के देखिए she is a house maker, वो एक घर का निर्माण करने वाली हैं, वो एक घर को चलाने वाली हैं। तो कहीं ना कहीं ये है जो ऑफिसर पे एक अच्छा इफेक्ट डाल देता है, जिससे आपकी GD में क्वालिफाई करने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस गलती को आपको नहीं करना है और ध्यान रखना है इस गलती को। इसके बाद देखिएगा the aim of my life, तो आपको एम बताना देना अपना, सिंपली देखिएगा। इसके बाद जो बिगेस्ट गलतियाँ जो करते हैं ना स्टूडेंट्स, वो करते हैं आपके जो कि मोस्टली स्टूडेंट्स द्वारा किया जाता है, बिकॉज indian Airforce सौ में से निन्यानवे परसेंट ये क्वेश्चन पूछता है why you join Indian Airforce या IF, यानी आप indian Airforce को ज्वाइन क्यों करना चाहते हो। ये एक बिगेस्ट क्वेश्चन है जो कि indian Airforce करता है। यदि आप अपने इंट्रोडक्शन के टाइम ही इससे बोल देते हो, यानी इंट्रोडक्शन के टाइम ही ऑफिसर के पूछने से पहले आप इसको डिफाइन कर देते हो ऑफिसर के लिए, तो ये आप पर एक अच्छा इफेक्ट डालता है और यानी आपकी इमेज को एक अच्छा ग्रो कर देता है ऑफिसर के सामने कि वाकई इस पर्सन को है, इस कैंडिडेट को कुछ कुछ बातों को समझने का अभी अनुभव है और ये indian Airforce को ज्वाइन करने के लायक नहीं है या है, वो आपके इसी क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको इसका सटीक आंसर सर्च कर लेना है कि आपको क्या लगता है आप indian Airforce को ज्वाइन क्यों करना चाहते हो, ठीक है। तो वो इसके आंसर आप देख लीजिएगा, जो भी आपका आंसर बनता है वो आप सिंपली याद कर लीजिएगा और उसे बोल सकते हो आप। जैसे कि साथियों मैं आपके लिए कुछ बोल देता हूँ Hindi में, ठीक है ना, तो आप कन्वर्ट कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो देखिएगा सबसे पहले बता देता हूँ, जैसे उन्होंने पूछा why you join Indian Airforce, तो आपको अच्छा रहेगा यदि आप उनके पूछने से पहले ही अपने इंट्रोडक्शन के साथ ही इसको बोल देते हो। जैसे अपना नाम बोला, अपने पिताजी का नाम बोला, उनकी जॉब बोली, अपनी माताजी का नाम बोला, उसके बाद अपने माताजी का काम बोला, उसके बाद अपनी हॉबीज़ बोली, उसके बाद अपना है जो तो एक तरीके से आपने क्या क्वालिफाई कर लिया है अपनी एजुकेशन के बारे में, किसमें रनिंग कर रहे हो, आपकी लाइफ का एम क्या है, ठीक है ना। और उसके साथ ही इन पॉइंटों के साथ भी यदि आप ये भी बोल देता हूँ कि हम Indian Airforce ज्वाइन क्यों करना चाहते हैं, ठीक है, तो ये ऑफिसर पे एक अच्छा इफेक्ट डाल देता है, ठीक है। तो आप देखिएगा, कुछ बोल रहा हूँ मैं, आप उनको कन्वर्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उनसे पूछ, आपको बोल देना है I am, जैसे आप स्वयं से Introduction के साथ ही बोलते हो तो आपको बोलना है I am join Indian Airforce because देखिएगा कि मैं एक देश की सेवा करने के लिए एक मौका पाना चाहता हूँ, या फिर एक तरीके से मुझे बचपन से ही Indian Airforce से लव है, या फिर मैं Indian Airforce के प्रति एक अच्छा जुनून रखता हूँ, एक अच्छी सेवा कर सकता हूँ Indian Airforce के लिए, ठीक है ना। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। हाँ, एक गलती और रह गई, उसको भी मैं डिस्कस कर लेता हूँ आपके साथ जल्दी से। देखिएगा यहाँ पर स्टूडेंट जो गलतियाँ करते हैं ना, मोस्टली स्टूडेंट जो गलतियाँ कर देते हैं, my name is, ठीक है, तो आपको यहाँ पर my name is ही बोलना है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। मोस्टली कैंडिडेट्स हैं यहाँ पर गलती कर देते हैं my self name is, तो आपको my self का नेम, my self यहाँ पर यूज नहीं करना है, क्योंकि जब वो बोलते हैं ना my name is, जैसा कि आप सोच के देखो स्वयं से ही my name is, जैसे मेरा नाम है Pankaj, तो my name is Pankaj Joshi, ठीक है दोस्तों। तो देखिएगा आप यदि यहाँ पर सेलेक्ट कर दे तो my self name is, तो देखिए सेल्फ स्वयं के लिए लगता है, जाहिर सी बात है, लेकिन स्वयं जब वहाँ पर आप अवेलेबल हो तो आप जब कैसे बोल सकते हो स्वयं के लिए कि my self name is. देखिएगा एक बार सोच के देखिए अंदर से और सुन के देखिए ध्यानपूर्वक, क्या आपको लगता है कि यहाँ पर सेल्फ का यूज करना चाहिए हमें या फिर नहीं करना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपको क्या लगता है माई के बाद सेल्फ का यूज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से तो नहीं करना चाहिए, because my name is ही अच्छा लगता है बोलने में और एक तरीके से अच्छा इफेक्ट भी डाल देता है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए बहुत सारी Introduction में जो गलतियाँ आप स्टूडेंट्स करते हैं वो आज की इस Video में डिस्कस कर चुका हूँ। कुछ गलतियाँ, ठीक है दोस्तों, इस Video में अवेलेबल करा चुका हूँ, तो आपको इस Video को ज़रूर से देख लेना है। आपको ये वीडियो, Video के लास्ट में मिल जाएगा, because ये Video अब ज़्यादा लंबा नहीं रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आपको Video को लास्ट में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके उस Video को भी जो आपके सामने अभी शो हो रहा है ज़रूर से देख लीजिएगा, ठीक है। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आप इस Video को ज़रूर से देख लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही अच्छी साबित हो सकती है यदि आप फेज़ फर्स्ट को क्वालिफाई कर जाते हैं। और जो भी कैंडिडेट फेज़ फर्स्ट को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं उनके लिए Video बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों ही वीडियोज, because जो है ऐसे स्टूडेंट्स मेरे को नहीं लगते जिन्होंने यदि Airforce का एग्ज़ाम दिया है तो वो एक बार एग्ज़ाम देकर हार मानने वालों में से मेरे को नहीं लगता कि ऐसा कोई कैंडिडेट होगा। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा टाइम से पहले यदि आपको कुछ चीज़ें मालूम हो जाएँ तो वो एक अच्छा इफेक्ट डाल देता है आपकी लाइफ पर। आपके यदि आप इन सब चीज़ों को पहले ही जान लेते हो तो वो आप पर एक अच्छा इफेक्ट डाल सकता है Indian Airforce को ज्वाइन करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिएगा आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पूरी Introduction आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। जो स्टूडेंट्स गलतियाँ करते हैं उनको कौन-कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है, दोनों वीडियोज़ को देख लीजिएगा, जो आपको एक दू जो आपको इस वीडियो के लास्ट में शो हो जाएगा दूसरा वाला। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी पता चल सके कि इस चैनल पर ऐसी वीडियोज़ हम प्रोवाइड कराते रहते हैं और आपके लिए वीडियो बहुत ही बेनिफिशियल रहती हैं और उन्हें भी इस जानकारी से रूबरू कराते रहिए। ठीक है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर दीजिए इस वीडियो के रिगार्डिंग, यदि किसी टॉपिक अदर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट कर दीजिए। दिल में कोई भी क्यूरी हो, दिल में कोई भी बात हो, ठीक है, आपको अच्छा फील नहीं हो रहा हो या फिर कुछ भी हो, अंदर की जो भी फीलिंग्स हो सभी से कमेंट बॉक्स में भर देना है। कमेंट बॉक्स आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है कि आपकी क्या क्यूरीज हैं, जो भी आपके अंदर है वो सब कुछ लिख देना है। ठीक है दोस्तों, और हाँ, चैनल पर नए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, जो कि आपको वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर का जो दिखाई दे रहा होगा ना सब्सक्राइब बटन, उस पर क्लिक कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन आएगी उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। यदि आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करते तो हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप गेन नहीं कर पाओगे और हमारी वीडियो से आप रूबरू नहीं हो पाओगे। तो दोस्तों सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके साइड में दी हुई घंटी को भी दबा देना ताकि आपको हमारी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। तो दोस्तों मैं Pankaj मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।